हेलो नमस्ते, स्वागत है आपका technical Prisha चैनल के एक और वीडियो में। दोस्तों, क्या आप जानते हैं ओडिशा के पश्चिम हिस्से में स्थित SUBARNAPUR जिले को भारत का दूसरा वाराणसी भी माना जाता है। ये जिला बौद्ध काल के कई पुरातात्विक स्थलों पर केंद्रित है और इसलिए देश विदेश में अपनी एक अलग पहचान रखता है। वैसे इस इलाके का इतिहास और भूगोल बेहद समृद्ध है, जिसके बारे में आज हम विस्तार से इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, इसे अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, जिले के तौर पर SUBARNAPUR का आधिकारिक इतिहास ज्यादा पुराना नहीं है। ये पहले अविभाजित बलांगीर जिले का ही हिस्सा था। इसका गठन साल उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था, लेकिन इस क्षेत्र की बात करें तो ये काफी प्राचीन है और आठवीं सदी में स्वर्णपुर के नाम से इसे जाना जाता था। वहीं दसवीं और ग्यारहवीं सदी के आसपास इसे पश्चिमी लंका भी कहा जाता था। यहाँ की मान्यताओं और विरासतों में सदियां झलकती हैं। ऐतिहासिक रूप से इस क्षेत्र की अधिष्ठात्री देवी लंकेश्वरी थी। सोमवंशी शासन के दौरान इसे SUBARNAPUR का नाम मिला, जो अभी तक प्रचलित है। हालांकि यहाँ के लोगों द्वारा SUBARNAPUR को सोनपुर भी कहा जाता है। वर्तमान में ये जिला उत्तर में संबलपुर, पूर्व में अंगुल, दक्षिण में बौद्ध और पश्चिम में बरगढ़ जिले से घिरा हुआ है। जिले में दो उपमंडल बिमराहा राजपुर और SUBARNAPUR हैं। वहीं आठ ब्लॉक और साथ ही आठ तहसीलें भी हैं, जिनके नाम भी लगभग एक जैसे ही हैं। SUBARNAPUR के अंतर्गत दो विधानसभा और एक लोकसभा क्षेत्र आते हैं। इसका मुख्यालय SUBARNAPUR है, जो आसपास काफी प्रसिद्ध है। मौजूदा समय में इस जिले की आबादी आठ लाख अड़तालीस हजार एक सौ पचपन है और ये कुल दो हजार दो सौ चौरासी दशमलव आठ नौ वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। यहाँ का जनसंख्या घनत्व सात सौ बीस प्रति वर्ग मील है। ये एक हिंदू बहुल इलाका है और यहाँ बाकी धर्मों की आबादी बहुत सीमित है। जिले की साक्षरता दर पैंसठ दशमलव तीन शून्य प्रतिशत है, जबकि लिंग अनुपात प्रति एक हजार पुरुषों पर नौ सौ छियासठ महिलाओं का है। यहाँ की ज्यादातर आबादी संबलपुरी, उड़िया और अंग्रेजी भाषा का प्रयोग करती है। जिले का R T O code O D इकतीस है, जो आपको लोकल गाड़ियों के नंबर प्लेट पर दिख जाएगा।
अर्थव्यवस्था के लिहाज से SUBARNAPUR काफी प्रगतिशील है। यहाँ कृषि के साथ ही कई मध्यम और लघु उद्योग लोगों की आजीविका का जरिया बने हुए हैं। सोनपुरी वस्त्र, टेराकोटा, तारभा और बिंका के पीतल धातु के काम यहाँ व्यापक पैमाने पर होते हैं। इसके अलावा फिलीग्री शिल्प, उलुंडा की पत्थर की नक्काशी और डुंगुरीपाली के धान शिल्प SUBARNAPUR जिले में प्रसिद्ध हैं। खेती की बात करें तो धान यहाँ की प्रमुख फसल है। वहीं तिलहन और सब्जियां भी बड़े स्तर पर उगाई जाती हैं। ये जिला धीरे धीरे विकास की सीढ़ियां चढ़ रहा है। इस जिले में कई प्रसिद्ध शिक्षण संस्थान भी हैं जिनका लोगों को आगे बढ़ाने में बहुत योगदान है। सोनपुर कॉलेज जिले का प्रसिद्ध कॉलेज है। अन्य कॉलेजों में Birmaharajpur college, Dungri Pali college, Subalaya college, A E S college, Siddharth college के नाम शामिल हैं। ये जिला अपनी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, कला और शिल्प के लिए जाना जाता है, जो देश विदेश से यहाँ घूमने आए पर्यटकों के लिए भी आकर्षण का केंद्र है। महान कवि और महिमा धर्म के पैगंबर संत भीमा भोई SUBARNAPUR जिले के थे। ये क्षेत्र दंडनाता के लिए भी जाना जाता है, जो एक धार्मिक लोक परंपरा है जो चैत्र के महीने में की जाती है। इस स्थान को पश्चिमी लंका के नाम से जाना जाता था। वैसे SUBARNAPUR जिला उड़ीसा के पर्यटन मानचित्र पर काफी प्रसिद्ध है, क्योंकि इस जिले में प्राचीन और मध्यकालीन युग के कई हिंदू मंदिर हैं। यहाँ शशि सेना मंदिर, सुरेश्वरी मंदिर, सुवर्णामेरु मंदिर, कोसलेश्वर मंदिर और लंकेश्वर मंदिर पर सबसे ज्यादा पर्यटकों और भक्तों का जमावड़ा देखने को मिलता है। वहीं कई लोग महिमा पीठ, मेटाकानी मंदिर, पाताली श्री क्षेत्र, पापाक्ष घाट, कपिलेश्वर मंदिर और दिक्सिरा के अग्नंदी के भी दर्शन करते हैं। अब अगर आप भी इस जिले को घूमने का मन बना रहे हैं तो आपको बता दें कि इस जिले की कनेक्टिविटी बहुत बढ़िया है। आप यहां रेल, सड़क या हवाई किसी भी माध्यम से आसानी से पहुंच सकते हैं। यहां का निकटतम हवाई अड्डा राजधानी भुवनेश्वर का बीजू पटनायक हवाई अड्डा है, जिसकी दूरी दो सौ पचहत्तर किलोमीटर है। वहीं सबसे करीब रेलवे स्टेशन की बात करें तो आप BALANGir RAILWAY STATION से यहां बिल्कुल आसानी से पहुंच सकते हैं। सड़क मार्ग के जरिए भी आप एन एच उन्नीस, एन एच तिरपन और एन एच पचपन का सहारा लेकर यहां आ सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।